Hello everyone, environment engineering में हम वाटर ट्रीटमेंट में आगे Water Softening के बारे में पढ़ेंगे। पिछली क्लासेस में हम डिसइंफेक्शन तक पढ़ चुके थे। आज हम नेक्स्ट प्रोसेस ऑफ ट्रीटमेंट में Water Softening के बारे में देखेंगे। वाटर को सॉफ्ट सॉफ्टन करने का मतलब है कि उसमें हार्डनेस जो प्रेजेंट है, जो हमारे एक्सेप्टेबल लिमिट से ज़्यादा है, तो हमें उसको क्या करना पड़ता है, रिड्यूस करना पड़ता है। तो उन केसेस में हमें क्या करना पड़ता है, वाटर को सॉफ्ट करना पड़ता है और Water Softening टेक्निक्स को यूज़ करते हैं। तो पानी में जो जनरली हमारी एक्सेप्टेबल हार्डनेस होती है वो कितनी होती है, एक्सेप्टेबल हार्डनेस हमारी कितनी होती है, 200 मिलीग्राम पर लीटर। और अगर 600 मिलीग्राम पर लीटर से ज़्यादा है तो ये हम पानी थ्रू आउटली क्या करते हैं, रिजेक्ट करते हैं और इसको हम लिमिटिंग वैल्यू के अंदर लाते हैं। यहाँ पे हार्डनेस हमारी क्या होती है, पानी में प्रेजेंट कैल्शियम और मैग्नीशियम आयंस जो होते हैं ये हमारे क्या होते हैं, हार्डनेस को प्रोड्यूस करते हैं। तो पानी में इन आयंस को रिमूव करना ही हमारा क्या कहलाता है, सॉफ्टनिंग टेक्निक कहलाती है। तो हार्डनेस जो होती है उसको हम मेनली जो क्लासीफाई करते हैं ये दो तरह की होती है। एक होती है टेम्पररी हार्डनेस और दूसरी है हमारी permanent hardness. Permanent hardness, temporary hardness को हम सिंपल बॉइलिंग के थ्रू भी रिमूव कर लेते हैं। सिंपल बॉइलिंग से जब हम रिमूव करते हैं तो हार्डनेस में कैल्शियम की जो हार्डनेस होती है वो तो हमारी कम्प्लीटली रिमूव हो जाती है, लेकिन जो मैग्नीशियम की हार्डनेस होती है वो हमारी कम्प्लीटली रिमूव नहीं होती है और उसको रिमूव करने के लिए हम उसके अंदर हाइड्रेटेड लाइम को ऐड करते हैं। Okay, the temporary hardness, the temporary hardness is removed, removed by simple boiling. उसे हम सिंपल बॉइलिंग से रिमूव कर सकते हैं। ओके, तो जैसे अगर हम रिएक्शन देखें तो जैसे हमारी टेम्पररी हार्डनेस कौन बनाता है, बाइकार्बोनेट आयंस बनाते हैं। तो calcium C A H C O three whole twice को जब हम हीट करते हैं, इट इज़ हीटेड, मतलब बॉयल करते हैं, हीटिंग, देन यहाँ पे कैल्शियम कार्बोनेट की प्रेसिपिटेशन बनाता है, उसके साथ हमारे बाय प्रोडक्ट में क्या बनता है, H two O plus C O two environment में रिलीज हो जाता है। और यहाँ से पानी में हमारी जो कैल्शियम कार्बोनेट है, कैल्शियम आयन है, वो हम प्रेसिपिटेशन की फॉर्म में रिमूव कर देते हैं। ये पानी में नीचे स्लज फॉर्म करते हैं और स्लज को हम आराम से इस प्रेसिपिटेशन को हटा सकते हैं या रिमूव कर सकते हैं और पानी में हमारी जो हार्डनेस है वो रिड्यूस हो जाएगी। सेकेंड है, जब हमारा मैग्नीशियम आयन होता है तो उससे हमारा क्या कंपाउंड बनेगा, मैग्नीशियम आयन से हमारा जो बनता है वो M G C O three बनेगा। तो जैसे M G H C O three whole twice को जब अगर हम हीट करते हैं तो इससे हमारा क्या कंपाउंड बनता है, M G M G C O three plus H two O plus C O two. तो यहाँ पे M G C O three है, ये हमारा प्रेसिपिटेशन फॉर्म नहीं करता है। It is fairly soluble in water, it is fairly soluble in water. Okay, तो यहाँ पे ये हमारा प्रेसिपिटेशन फॉर्म नहीं करता है, तो इस रिएक्शन में M G C O three को प्रेसिपिटेट करने के लिए हम लाइम के साथ इसका क्या करते हैं, रिएक्ट कराते हैं। तो जब M G C O three हमारा M G C O three reacts with lime C A H C A O H whole twice, तो यहाँ पे हमारा क्या फॉर्म करता है, C A H C O three whole twice plus M G O H whole twice, ये फॉर्म होता है। तो यहाँ पे M G O H whole twice को तो हम क्या करते हैं, प्रेसिपिटेशन की फॉर्म में ये प्रेसिपिटेट प्रेसिपिटी हमारा फॉर्म करता है, तो ये तो हमारा क्या हो जाएगा, प्रेसिपिटेट हो जाएगा। और C A H C O three को हम कैसे रिमूव करेंगे, by heating, that can be remove by C A C O three plus H two O plus C O two. तो इस तरह से हमारे मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट की जो हार्डनेस होती है उसको हम रिमूव करते हैं। तो मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट के हार्डनेस हम किस तरह से रिमूव करते हैं, first react with what, lime और hydrated lime, okay, then heating और बॉइलिंग। इससे हम हमारी क्या रिमूव करते हैं, मैग्नीशियम की टेम्पररी हार्डनेस। और अगर कैल्शियम की टेम्पररी हार्डनेस या कैल्शियम बाइकार्बोनेट है तो यह हम डायरेक्ट सिंपल बॉइलिंग से ही रिमूव कर पाएंगे। ओके, तो ये हमारा प्रोसेस हो गया क्या, जब हम टेम्पररी हार्डनेस को रिमूव कर रहे हैं। अगला है हमारा परमानेंट हार्डनेस। तो परमानेंट हार्डनेस को रिमूव करने के लिए हमारे पास डिफरेंट मेथड होते हैं। सबसे पहले तो परमानेंट हार्डनेस होती क्या है, परमानेंट हार्डनेस। परमानेंट हार्डनेस का मतलब है कि कैल्शियम और मैग्नीशियम आयंस जो है ये हमारे किसके साथ कंपाउंड फॉर्म करें, नॉन कार्बोनेट आयंस एनायंस के साथ। किसके साथ, नॉन कार्बोनेट एनायन। कार्बोनेट हमारे कौन से होते हैं, सी ओ थ्री टू माइनस और H C O three minus. इनको छोड़ के बाकी किसी के भी साथ अगर ये कंपाउंड फॉर्म करते हैं, जैसे हमारा क्या हो गया, सल्फेट हो गया, S O four two minus हो गया, ओके, क्लोराइड हो गया, सी एल माइनस हो गया, अगर इनके साथ ये कंपाउंड फॉर्म करते हैं तो इसका मतलब क्या है कि ये हमारी नॉन कार्बोनेट हार्डनेस कहलाती है। कौन से कहलाती है, नॉन कार्बोनेट हार्डनेस। और इस नॉन कार्बोनेट हार्डनेस को हम रिमूव कैसे करते हैं, इसको रिमूव करने के लिए हमारे पास मेथड है फर्स्ट, जिसे हम कहते हैं lime soda process. Lime soda process. Next method जो हमारा होता है वो कौन सा है, base exchange method. Base exchange method. Okay, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। और थर्ड हमारा मेथड होता है जिसे हम कहते हैं डीमिनरलाइजेशन मेथड, डीमिनरलाइजेशन मेथड। तो लाइम सोडा प्रोसेस में हम क्या करते हैं कि सबसे पहले हम लाइम के साथ रिएक्ट कराते हैं, फिर उसके साथ बाद हम क्या करते हैं सोडा के साथ उसकी रिएक्शन कराते हैं पानी की, और इन दोनों के रिएक्शन के साथ हमारे जो बाय प्रोडक्ट बनते हैं वो प्रेसिपिटेट हो जाते हैं और उससे हमारी हार्डनेस क्या होती है, रिमूव हो जाती है। ओके, तो सबसे पहले हम देखते हैं lime soda process. Lime soda process. Okay, तो लाइम सोडा प्रोसेस में सबसे पहले हमारे जो टेम्पररी इन परमानेंट हार्डनेस में हम टेम्पररी हार्डनेस को तो ऑब्वियसली रिमूव कर ही पाते हैं। ओके, तो जैसे calcium C A H C O three whole twice lime के साथ रिएक्ट करता है C A O H whole twice, तो इससे हमारा क्या बनता है twice of C A C O three plus H two O. यहाँ पे सी ए सी ओ थ्री जो है ये हमारा क्या हो जाएगा, प्रेसिपिटेट हो जाएगा और हमारे कैल्शियम के हार्डनेस यहाँ पे टेम्पररी रिमूव कर देंगे। उसी जगह पे अगर हमारा क्या कंपाउंड है M G C O three है या फिर M G H C O three ही है, यहाँ पे मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट है H C O three whole twice, तो ये लाइम के साथ रिएक्ट करेगा C A O H whole twice, और यहाँ पे हमारा क्या कंपाउंड फॉर्म होगा C A H C O three whole twice plus M G O H whole twice. Okay, तो M G O H whole twice यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, प्रेसिपिटेट हो जाएगा और हम यहाँ पे मैग्नीशियम के कारण जो हार्डनेस है उसको रिमूव कर दी। लेकिन यहाँ पे कैल्शियम बाइकार्बोनेट कंपाउंड फॉर्म हुआ और कैल्शियम बाइकार्बोनेट कंपाउंड अपने आप में एक हार्डनेस होता है, तो इसे रिमूव करने के लिए हम वापस या तो इसको बॉईल करें या फिर फिर से हम लाइम के साथ इसकी रिएक्शन कराते हैं C A O H whole twice, तो इससे हमारा ये कंपाउंड फॉर्म होगा two times of C A C O three plus H two O, और यहाँ पे हमने ये जो कंपाउंड होता है वो हैवी होता है और ये हमारा प्रेसिपिटेट कर जाता है और इस तरह से हम हमारी मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट के हार्डनेस को रिमूव करते हैं। तो जब कैल्शियम बाइकार्बोनेट होता है तो हमें एक मॉलिक्यूल और एक मोल ऑफ लाइम की रिक्वायरमेंट रहती है। जब मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट की हार्डनेस रहती है तो हमें दो मोल ऑफ लाइम की रिक्वायरमेंट रहती है। यहाँ पे ये हम समझ सकते हैं। तो ये तो हो ही, तो लाइम सोडा प्रोसेस से हम क्या कर रहे हैं, परमानेंट नहीं टेम्पररी हार्डनेस को रिमूव कर रहे हैं। जब हमारे पानी में क्या है, परमानेंट हार्डनेस है, तो उसके लिए हमारे पास क्या रिएक्शंस फॉर्म होती है पानी में, जैसे मैग्नीशियम कंपाउंड है एम जी टू प्लस की किसके साथ कंपाउंड फॉर्म हो रहे हैं, ये सी एल माइनस के साथ, ओके टू और S O four two minus के साथ, एन ओ थ्री माइनस के साथ। अगर ये रिएक्ट करके हमारी क्या बनाएंगे, एक परमानेंट हार्डनेस बनाते हैं और नॉन कार्बोनेट हार्डनेस बनाते हैं। जब ये कंपाउंड जो है ये हमारे लाइम के साथ रिएक्ट करते हैं, मतलब C A O H whole twice के साथ रिएक्ट करके क्या कंपाउंड फॉर्म होते हैं, M G O H whole twice plus यहाँ पे क्या फॉर्म होगा, कैल्शियम के this compound C A what two times of C L minus S O four two minus और two times of N O three minus. ये मैंने एक साथ लिख दिया, यहाँ पे ये कंपाउंड भी फॉर्म हो सकता है C A C L two, C A S O four, okay, तीनों रिएक्शन को एक साथ लिखा है इसलिए हम इस तरह से लिख रहे हैं। ओके, अब यहाँ पे क्या है, कैल्शियम की हमारे क्या है परमानेंट हार्डनेस है और मैग्नीशियम की permanent hardness M G O H whole twice बना के क्या हो जाएगा, प्रेसिपिटेट हो जाएगा। तो यहाँ पे ये तो पीपीटी फॉर्म करेगा और रिमूव हो जाएगा। अब कैल्शियम की जो non permanent hardness, sorry permanent hardness है या नॉन कार्बोनेट हार्डनेस है, वो हम किससे रिमूव करेंगे, सोडा प्रोसेस के थ्रू। तो जैसे यहाँ पे calcium C A C L two है, सी ए एस ओ फोर है और C A N O three whole twice है। ये जब हमारा सोडा के साथ रिएक्ट करेंगे, सोडा का फॉर्मूला होता है N A two C O three, तो क्या कंपाउंड फॉर्म करेंगे, C A C O three plus N A C L plus N A two S O four plus और क्या कंपाउंड फॉर्म करेंगे, एन ए एन ओ थ्री। और ये हमारे क्या है, एल्कलीज कहलाती है, हार्डनेस नहीं कहलाती है। और यहाँ पे C A C O three precipitate हो जाएगा और कैल्शियम के कारण जो हार्डनेस आती है ये हमारे क्या हो जाएगी, रिमूव हो जाएगी। ओके, तो इस तरह से हम लाइम सोडा प्रोसेस के थ्रू कैल्शियम और मैग्नीशियम के कारण जो टेम्पररी या फिर परमानेंट हार्डनेस होती है उसको हम क्या करते हैं, रिमूव करते हैं। इसके साथ क्या है कि लाइम सोडा प्रोसेस से हम पानी में present carbon dioxide C O two gas होती है उसको भी हम रिमूव कर लेते हैं। ये सारी रिएक्शंस जो होती है ये हमारे क्या होती है, पीएच सेंसिटिव होती है। ओके, तो जब हम लाइम के साथ रिएक्ट कराते हैं, लाइम के साथ रिएक्ट कराते हैं तब हमारी जो पीएच होनी चाहिए, ये पीएच कितनी होती है, नाइन से नाइन पॉइंट फाइव के बीच। ओके, जब हमारा प्रेसिपिटेशन में क्या बन रहा होता है, सॉरी प्रेसिपिटेशन में जब हमारा C A C O three बन रहा होता है, लेकिन जब प्रेसिपिटेशन में हमारा M G O H whole twice बन रहा होता है तो इस केस में हमारी पीएच कितनी होनी चाहिए, ग्यारह से ज़्यादा होनी चाहिए, राइट। यहाँ पे ये क्या फॉर्म करते हैं, स्लज फॉर्म करते हैं और इन स्लज को फिर हम क्या करते हैं, रिमूव करते हैं। तो ये हो गया हमारा लाइम सोडा प्रोसेस। अगला प्रोसेस हम देखते हैं बेस एक्सचेंज प्रोसेस, जिसे हम कैटायन एक्सचेंज प्रोसेस भी कहते हैं या फिर जियोलाइट प्रोसेस भी कहते हैं। Second is base exchange process. Base exchange process को हम कैटायन एक्सचेंज प्रोसेस भी कहते हैं।
कैटायन एक्सचेंज प्रोसेस में क्या होता है कि हमारे पास जियोलाइट होता है। जियोलाइट का मतलब क्या होता है, ये एक हमारा नेचुरल और सिंथेटिक, नेचुरल और सिंथेटिक क्या होता है, कैटायन होता है। और इसे हम क्या कह सकते हैं, base exchange, base exchange hydrated, hydrated what silicate of sodium and alumina. Okay, zeolite का दूसरा नाम हम ग्रीन सैंड भी कहते हैं। क्या कहते हैं, ग्रीन सैंड। जियोलाइट को हम क्या कह सकते हैं, ग्रीन सैंड भी कहते हैं। ये जियोलाइट पानी में प्रेजेंट हार्डनेस के साथ रिएक्ट करता है और हमारा एक कंपाउंड फॉर्म करता है। ओके, जैसे इस जियोलाइट का जो रिलेशन फॉर्मूला होता है वो हमारा क्या होता है, N A two O dot A L two O three dot X S I O three dot Y H two O. ये हमारा क्या कहलाता है, ग्रीन सैंड का फॉर्मूला होता है। इसे हम शॉर्ट में लिखते हैं एन ए जेड। क्या लिखते हैं, एन ए जेड। जब ये एन ए जेड पानी में प्रेजेंट हमारी डिफरेंट टाइप ऑफ कार्बोनेट और नॉन कार्बोनेट हार्डनेस के साथ रिएक्ट करता है, जैसे N A Z react with calcium और मैग्नीशियम के कार्बोनेट हार्डनेस, जैसे H C O three minus हो गया, non carbonate hardness S O four two minus हो गया, क्लोरीन हो गया, इनके साथ जब रिएक्ट करता है तो यहाँ पे ये क्या बनाता है, सोडियम एल्कलीज बनाता है, N A of H C O three minus S O four two minus और सी एल माइनस। और ये हमारे सॉल्ट होते हैं, ये हार्डनेस प्रोड्यूस नहीं करते हैं। और कैल्शियम जो होता है ये जियोलाइट के साथ रिएक्शन कर लेता है, इसकी एफिनिटी जेड के साथ क्या रहती है हमारी, ज़्यादा रहती है। तो ये हमारा क्या होता है, उस जियोलाइट सरफेस के ऊपर चिपक जाते हैं और इनको फिर हम रिमूव कर लेते हैं। ओके, तो इस तरह से हमारा जियोलाइट प्रोसेस चलता है। यह एक एड्सॉर्प्शन प्रोसेस होता है। मतलब क्या होता है कि जियोलाइट एक मीडियम होता है। ओके, ये एन ए जेड का एक मीडियम है, सैंडी टाइप का होता है। ओके, इस मीडियम में ये हमारा एक मीडियम है, ओके, जिसे हम क्या कहते हैं, ग्रीन सैंड कहते हैं, ग्रीन सैंड। पानी इसके ऊपर से पास करता है, ओके, वाटर पास करता है और यहाँ पे वाटर में हमारा क्या कंपाउंड रह जाते हैं, Na of H C O three minus, C L minus और S O four minus, salt बन जाते हैं। और जो कैल्शियम पानी में जो प्रेजेंट था वो इस जियोलाइट के सरफेस पे आके अटैच हो जाता है और क्या बनाता है, सी ए जेड फॉर्म होता है। ओके, तो अब जब एक क्वांटिटी ऑफ वाटर को जिस इस तरह से हम ट्रीट करते हैं और ट्रीट के बाद जो हमारे कैल्शियम आयन सारे रिएक्ट करके जियोलाइट की एफिशिएंसी को रिड्यूस करते हैं, तब इस ग्रीन सैंड को हम ब्राइन सॉल्यूशन के साथ रिएक्ट कराते हैं। किसके साथ? Brine solution. इसका फॉर्मूला मतलब ये सोडियम सॉल्ट होता है, NaCl कहते हैं। इस NaCl के साथ जब ये CAZ react करता है तो हमारा एक कंपाउंड फॉर्म होता है क्या, NaZ plus Ca और MgCl2। इसको तो हम रिमूव कर देते हैं और ये हमारा इस तरह से वापस जियोलाइट का जो ये मीडियम होता है वो हम क्लेरिफाई करते हैं, इसको साफ करते हैं और इसको फिर वापस हम इन रिएक्शंस के लिए यूटिलाइज कर लेते हैं। ओके, तो ये हमारा पूरा जियोलाइट मेथड इस तरह से हमारा काम करता है। इसके कुछ सैलिएंट, सैलिएंट फीचर्स हैं जियोलाइट मेथड के, कि जियोलाइट मेथड से हम जीरो हार्डनेस को अचीव कर सकते हैं। Zeolite process, by zeolite process zero hardness can be achieve. Okay, zero hardness को भी अचीव कर सकते हैं। दूसरा एडवांटेज क्या है कि there is no sludge is formed, क्योंकि कोई भी चीज़ प्रेसिपिटेट नहीं हो रही है। जो भी कैल्शियम की हार्डनेस होती है वो ग्रि-, इस सरफेस के चारों तरफ हमारी चिपक जाती है, और जब इस सरफेस के चारों तरफ हमारी चिपक जाती है तो फिर हम इसको अलग तरह से क्या करते हैं, क्लीन करने के लिए हम ब्राइन सॉल्यूशन में डालते हैं और वहाँ पे ही हमारे कैल्शियम की जो है वो हमारे क्लोराइड के साथ रिएक्ट करके अलग हो जाती है और हमारे ग्रीन सैंड वापस साफ हो जाती है। तो मतलब पानी में हमारी कोई भी स्लज फॉर्म नहीं होती है, no sludge is form, no sludge is formed. Okay, कोई भी स्लज हमारे पानी में फॉर्म नहीं होती है। और जियोलाइट को हम वापस से रीयूज कर सकते हैं by treating with lime soda process और sorry by treating with brine solution. Zeolite membrane, zeolite membrane can be reused by using brine solution. Okay, by using brine solution. तो इस तरह से हम क्या करते हैं, पानी में प्रेजेंट हार्डनेस को रिमूव करते हैं। ओके, तो ये हो गया हमारा Water Softening टेक्निक। अब इसके बाद बहुत सारे माइनर प्रोसेस होते हैं जिसमें हम फ्लोरीन, फ्लोराइड जो पानी में होता है उसको रिमूव करते हैं। पानी में जो फ्लोराइड होता है उसकी एक लिमिटिंग वैल्यू होती है। फ्लोरीन पानी में ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए और हमारा कम भी नहीं होना चाहिए। फ्लोरीन जो होता है पानी में अगर 1 मिलीग्राम पर लीटर से कम है तो ये हमारा क्या होता है, डेंटल कैविटी क्रिएट करता है। और ये 1.5 मिलीग्राम पर लीटर से ज़्यादा है तो यहाँ पे क्या होता है कि हमारी हड्डियाँ बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाती है और इसके बीच में होना बहुत ज़रूरी है। ओके, ताकि हमारे हड्डियाँ मजबूत रहे और ज़्यादा होने से क्या होता है, हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती है। तो अजमेर, राजस्थान के अजमेर और नागौर जो इलाका है यहाँ पे फ्लोराइड की कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा है। तो फ्लोराइड की कंसंट्रेशन ज़्यादा होने के कारण उनकी जो हड्डियाँ होती है वो इस तरह से बैंड हो जाती है, रीढ़ की हड्डी इस तरह से झुक जाती है। तो उसके कारण वहाँ पे उसको हम क्या कहते हैं, हम बेल्ट कहते हैं या फिर कुबड़ पट्टी कहते हैं, या कि वहाँ के लोगों की जो होती है वो कुबड़ निकल जाती है पीछे की तरफ से। ओके, तो इसलिए फ्लोराइड की कंसंट्रेशन अगर कम है तो यहाँ पे हमें क्या करना था, फ्लोराइड ऐड करना पड़ता है, और फ्लोराइड की कंसंट्रेशन कम है, ज़्यादा है तो यहाँ से हमें इसको क्या करना पड़ता है, रिमूव करना पड़ता है। तो रिमूव को हम डीफ्लोरिडेशन प्रोसेस कहते हैं और इसे हम क्या कहते हैं, Fluoridation प्रोसेस कहते हैं। रिमूव को हम क्या कहते हैं, Fluoridation प्रोसेस, Fluoridation प्रोसेस, और एक्सट्रैक्शन को हम क्या कहते हैं, defluoridation process, defluoridation process. Fluoridation process में हम क्या करते हैं कि फ्लोराइड के कंपाउंड्स होते हैं जिसे हम कहते हैं agents of, agents of NaF, जिसे हम सोडियम फ्लोराइड कहते हैं, सोडियम फ्लोराइड, और Na2SiF6, जिसे हम सोडियम सिलिको फ्लोराइड कहते हैं, सोडियम सिलिको फ्लोराइड। इनको ऐड करते हैं पानी में और ये पानी के साथ रिएक्ट करके हमारे फ्लोराइड की कंसंट्रेशन को इंक्रीज करते हैं। अगला मेथड है डीफ्लोरिडेशन प्रोसेस। डीफ्लोरिडेशन प्रोसेस तब यूज़ करते हैं जब हमारे पानी में फ्लोराइड की क्वांटिटी क्या हो जाती है, ज़्यादा हो जाती है। उस केस में हम कौन सा प्रोसेस यूज़ करते हैं, हम यूज़ करते हैं adsorption by activated alumina. Adsorption By activated alumina. Okay, दूसरा हम नालगोंडा टेक्निक को यूज़ करते हैं, Nalgonda technique. Nalgonda technique, Nalgonda Andhra Pradesh में एक शहर है, वहाँ पे फ्लोरीन की कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा थी, तो वहाँ ग्रामीण इलाकों में हम हाई डीफ्लोरिडेशन प्लांट नहीं लगा सकते थे, तो वहाँ पे एलम और लाइम के साथ क्या करते हैं, पानी को ट्रीट करके हम फ्लोरीन की कंसंट्रेशन को क्या करते हैं, रिमूव करते हैं। तो आपको इन दोनों के नाम याद रहने चाहिए। ओके, तो ये हमारा क्या होता है, एक बेसिक Fluoridation और डीफ्लोरिडेशन प्रोसेस होता है। तो इसी के साथ लगभग हमारा पूरा वाटर ट्रीटमेंट प्रोसेस कंप्लीट होता है। अगली क्लास में हम क्या करेंगे, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को पढ़ेंगे। डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम क्या है कि हम पानी सोर्स से लाए, डिफरेंट टाइप्स ऑफ सोर्स देखे, उसके बाद हमने वाटर को ट्रीट किया। अब वाटर को ट्रीट करने के बाद हम क्या करते हैं, टाउन या किसी भी लोकेलिटी में पानी को हम क्या करते हैं, डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। तो डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए यहाँ पे हमारा पेयजल को, पानी को हमें लोकलाइट या टाउन एरिया के तक पहुँचाने के लिए एक डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क प्रोवाइड कराना पड़ता है। तो ये डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क कितने तरह के होते हैं, उसमें हम कौन-कौन से इक्विपमेंट यूज़ करते हैं, किस तरह के पाइप्स होते हैं, कौन-कौन से इसके कंपोनेंट्स होते हैं और कैसी डिमांड होती है, उस डिमांड को हम किस तरह से फुलफिल करते हैं, इन सभी चीज़ों को हम डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में पढ़ेंगे। तो ये हम अगली क्लास में पढ़ेंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you so much. जय हिंद।